माफिया मुक्तार अंसारी आतंक का दूसरा नाम था आज उसे सुपूर्दे खाक कर दिया गया आज मुक्तार अंसारी का परिवार गम में डूबा हुआ है लेकिन ऐसे कई परिवार हैं जो मुक्तार अंसारी के सताय हुए है इन्हीं में से एक मामला है नंदिकिशूर अपारी थे उनकी अपारण के बाद हत्या खड़ दी गई थी सुनवाते आपको माफिया मुक्तार अंसारी मिट्टी में मिल चुका है लेकिन जब तक पूर्वान्चल में उसकी सल्तनत चली लोग उसके नाम से भय खाते थे अपने बाहुबल के दम पर वो अपरात की नई नई सीड़िया चड़ता जा रहा था और जुर्म के दुनिया में अपनी बादशाहत को कायम किये जा रहा मुक्तार अंसारी के गुर्गे सडकों पर खून खराबा करने से पीछे नहीं अटते वारांसी और चंदवली में मुक्तार अंसारी के अपरात की कहानी आज भी लोगों के जहन में ताजा है मुक्तार के गुनाह की किताब काफी बड़ी जो एक बार शुरू हुई तो इसके बाद उस किताब में जुर्म के कई बन्ने जुड़ते चिने पिली में से एक मामला है नंद किशोर रूंग्टा का बनारस के रहने वाले नंद किशोर रूंग्टा अज्याकार ने उस वक्त पुरे देश को छकजोर दिया था आज से 26 साल पहले यानि साल 1997 की बात है जब विशो हिंदो परशत के सक्री कारिकरता और मशूर कोईला कारोबारी नंद किशोर रूंग्टा को अगवा किया गया बाद में बेरहमी से उनकी हत्या कर देगे नंद किशोर रूंग्टा के शव को कई टुकडों में काट कर प्रियागराज में गंगा में वहा दिया गया था कहा जाता है कि अपनी गाड़ी से खुद मुक्तार अंसारी मौके बर पहुँचा और नन किशोर रूंग्टा को अपनी गाड़ी में जबरन बिठा कर ले गए इस वारदात के बाद उनके बड़े भाई महावीर प्रसाद रूंग्टा ने बनारस की भेलू पुर्थाने में माफिया डौन मुक्तार अंसारी समेत आधा दर्जन से धिक लोगों के खिलाब नामजद तहरीर दी थी चंदौली और बनारस के बड़े कोईला व्योसाई नंड की सोर रूंग्टा का है जब आरोब लगा था कि मुक्तार अंसारी और उनके गुर्गों ने 1997 में ना सिर्फ उनका अप्राण किया बलकि बाद में उनकी हत्का भी कर दी गई है आज हम उनके कोल डीपो में हैं और यह तस्विरे आपको उनके कोल डीपो की दिखा रहे हैं यही से वो कोईले का व्योसाई करते थे और 1997 में मुक्तार अंसारी पर ये आरोब लगा था कि वो अपनी स्टीम गाड़ी सराथ से आते हैं और इनका अप्राण करके ले जाते है करीब 20 दिन तक परिवार से रेंट्सम की बात की गई थी 5 करोड रुपए का रेंट्शंग मांगा गया था अप्राण बाद में फिर उनकी हत्या की इरदी जाती है और हंडिया के पुल से उनको यह बताय जाता है कि हंडिया इलाके में पुल से उनकी हत्या कर उनको फेक द प्रिया जाता है इस पूरे मायमले में पहले तो पुलिस में मुकमा दर्ज हुआ था और वगाज लेकुजा दर्ज वेपारियों ने बड़ा बिरोफ किया तो सी बी आई इको पूरा मामले की जाआ खिच की तो फास ट्रे-गोर्ट में से इस मुक्दमे में सभी नो बड़ी पुलिस की जाच में पता चला कि रूंग्टा को भदोही में बंधग बना कर रखा गया बाद में उनके हत्याकर शव को एलहाबाद के जूसी में फेक दिया गया था सीबियाई ने ये भी माना कि वारदात को खुद मुक्तार ने अंजाम दिया और इसमें उसके साथ ही गुर्मीद सिंग, जस्विंदर सिंग, परविंदर सिंग, अताउर रह्मान, शहबुत दिन, मूसे भाई, लाल जियादो और जीतेंदर दिवारी ने उसका साथ दिया था इन में से गुर्मीद, जस्विंदर और परविंदर को सीबियाई ने 18 मार्च 1997 को गिरफतार कर जेल भीज दिया था अभी भी ये मामला सीबियाई के अदालत में चल रहा है, लेकिन इससे पहले ही मुक्तार अंसारी की मौत हो गए एक जो ठर्म होता है वीर पूजा, जो वीर पूजा इस संदर्ब में होता है कि जो अच्छे काम करते हैं वो वीर होता है लेकिन आज जो मौडिफाइड डेफिनिशन है उसकी, जो बहुत बुरा काम करता है उसकी भी पूजा हो रही तो उसी में ये आगे बढ़ते चले गए, आगे बढ़ते चले गए, बहुत आगे बढ़े और निश्चित रूप से जो ये 25 साल का लगभग या 20 साल का जो पीरियड बीता है ये हर एक अपराधी को याद रखना चाहिए कि कहीं न कहीं, कभी न कभी इसी तरीके का आंत होता है मुखतार अंसारी जरायम के दुनिया में अपना नाम बढ़ा कर चुका था नंद किशोर रूंग्टा हत्याकाण में नैतिक्ता की भी बली चड़ाती थी उसको ये सुनना चाहिए जो अंतिम जो बेटे के साथ जो उनका वरतलाप है उसको जरूर सुनना चाहिए कि अपराधी का अंत क्या होता है ये सावित हो जाता है और निशित रूप से अपराधियों का जो एक चरित्र है वो और एक हांकित होता है तूटी हुई आवाज खड़ा होने के लिए जद्दो जहद करना और फिर उसके बाद में ये कहना कि रूह यहीं रह जाती है बॉडी चला जाता है जरासा उस स्टेक्मेंट को उस वरतलाप को सुनिये तो अपराधियों की क्या इस्थिती होती है कल जिसके नाम से लोग थराते थे आज वो खड़ा होने के लिए पता नहीं पोशिश किया लेकिन पड़ा नहीं हो पा रहा था आज बावले मुफ़तार अंसारी इस दुनिया में नहीं है लेकिन उसके गुनाहों की दास्ता हर किसी की जुबान पर है लोग कह रहे हैं उसे उसके कर्मों की सजा मिल गए निउस 18 के लिए नितिन गोस्वामी के लिए आज से करीब 20 साल पहले की बात है जब मुफ़तार के गुर्गों ने वंदे मातरम बोलने पर आजमगड के छातर नेता की गोलियों से भून कर हत्या कर दी थी शिबली नेशनल कॉलेज में इस सत्याकान को अंजाम दिया गया था इस सत्याकान की गूंच उस दौरान दूर दूर तक सुनाई थी माफिय मुकतार अंसारी इस दुनिया से रुखसत ले चुका है लेकिन उसके गुनाहों के लिस्ट इतनी लंबी थी जिसका जिक्र भर सामने आने से लोगों को पुराने दिन याद आने लगते हैं मुकतार अंसारी ने सियासत और बाहुबल के दम पर जुर्म का सामराज्वे खड़ा कर लिया था ऐसा कहा जाता है कि पुरवान्चल में उसकी समनांतर सरकार चलती थी मुकतार के मुँ से एक बार जो शब्द निकल जाए वो जो करनी की ठान लेता था उसे किसी भी हाल में पूरा करके ही दम लेता था पुरवान्चल का माफिय मुकतार अंसारी भले ही सुपुद्रे खाक हो गया हो लेकिन उसके अपराग के किस्से आजमगड़ में हर किसी के जुबान पर आज भी जिन्दा है वंदे मातरम का नारा लगाने की सजा एक छातर नेता ने अपनी जान की कीमत दे कर चुगाई साल 2004 की बात है मौका था छातर संग के चुनापका आजमगड़ के शिवली नेश्रल कॉलेश में छातर नेता अजीत राई कॉलेश परिसर में बंदे मातरम का नारा लगा रहे थे और मुकतार अंसारी के गुर्गों को ये बात रास नहीं आई वो अजीत राई पर तूट पड़े और उन्हें लाथी डंडों से पीच पीच कर अधमरा कर दिया वो बुरी तरह से लहुलूहान हो चुके थे मुकतार के गुर्गों का इतने से भी मन नहीं भरा जिसके बात में बदमाशों ने अजीत के सीने में कई गोलिया दागते और बंदू क Memphis का पूरा लोहा अजीत राई के सीने में उतार दिया जानलेवा हमले में अजीत राई की मौथ हो गई थी अजीत राय एबीबीपी के कारिकरता और आजमगड के शिबली नैशनल कॉलिज के बी एससी थर्ड एयर की छात्र थे और 15 अगस्त 2004 के दिन अजीत राय ने अपने कॉलिज में स्वतंतरता दिवस के दिन शिक्षकों से वंदे मातरम गाय जाने की मांग की थी उनके इस मांग को नाजायस बताते हुए कॉलिज के ही कुछ छात्रों ने विरोध किया और इसके बाद में अजीत राय की बीरहमी से हत्या कर दी गई कि चस्मदीद कवा सौरभ राय जी हमारे साथ जुड़ गए हैं हम उनसे जाना चाहें किस तरीके की घटना हुई थी और क्या खौब का मंजर था मुक्तारंग सारी का चुकि जो बताया जाता है कि जो भी इस हत्या में सामिल थे वो मुक्तार से ही जुड़े लोग थे उसमें जो लोग हत्या किये थे वो बहुत सात्री कुछ के अपरादी है और उन लोगों का मुक्तारंग सारी गैंग से सिधा संबंद था और उन्हीं की सह पाकर ये लोग अजीत राय की हत्या किये थे और आये दिन किसी न किसी के साथ मार्पिट करना गोली चला देना ये उन लोगों का रोज का धंदा था उस समय लेकिन माननी मुखमंत्री योगी आदियत नाजी की सरकार जब से बनी है उसके बास से अपरादियों पर काफी लगाम लगा है और अपरादियों में भय का महौल ब्याप ठेश करना मुक्तार का वर्चस्प केवल अपराद तक सीमित नहीं था बलकि शासन भी उसको चुनौती नहीं दे पा रहा था चैद यही वज़ा थी कि छात्र नेता अजीत की हत्या के बाद तीन दिन तक की हत्या के आरोपियों के खिलाफ पुले से कोई भी कारवाई नहीं किये इतना ही नहीं तब गोरकपूर के सांसद और आज के मुख्यमंतरी योगी आदितिनात आजमगर पहुँचे और धरने पर बैठ गए योगी की आवाज बुलंद करने के बाद ही हत्या के आरोपियों पर कारवाई की गई मुकतार के दौर में पुर्वांचल में हत्या अपहरन फिरोती तो बेहत आम हो गई थी पुर्वांचल के लोग भी इससे तरस्थ हो चुके थे आज मुकतार की मौत के बाद में आजमगर के लोग अजीत राय की मौत की सच्ची श्रद्धांशली बता रही है इन लोगों ने अजीत राय को अकेले पाकर सिबली कालेज में उनकी निर्मम तरीके से हत्या कर दिया था और हत्या के बाद काफी बवाल हुआ था यहां पे कर्फू भी लगा था और इसको लेकर पहले तो यहां का प्रसासन जो था उसमें सपा की सरकार थी उस दोरान प्रदेश में समाजवारी पार्टी की सरकार थी मुलायम सिंग यादव सुबे के मुख्यमंत्री थे उस दोर में आजमगर में जो माहौल था आज भी उसका खौफ लोगों के चहरे पर पढ़ा जा सकता है वंदे मात्रम हमारा राश्ट्रिय गीत है और वंदे मात्रम गाने पर अगर हत्या कर दी जाएगी तो फिर हम भगवान का नाम भी लेंगे तो कुछ भी हो सकता है तो आज जिसका न्याय नहीं कर पाए न्याय वाले नहीं कर पाए हमारी जज नहीं कर पाए उसका न्याय आज भगवान ने किया और उनको उनकी आत्मा को आज सांती मिली और उनको हम आज इस हत्या कांट के बाद ये जो मृत्यू इनकी हुई है जिस भी कारण से इनकी मृ हम इनको अजीत राय को एक भाववीनी संधान जिली आज मिली उनको और ये खौफ मुक्तार अंसारी का आज से हट गया सभी लोगों के दिल से हट गया गाजि-पूर म और आजमगर में मुक्तार अंसारी की तूती बोलती थी कोई भी उसका विरोध करने का साहस नहीं जुटा पाता था आजमगर में तो मुक्तार अंसारी का इतना खौफ था कि उसकी बात ना मानने वालों को मौत के घाट उतार दिया जाता था मुक्तार की सल्तनत को ललकार्णे की हिम्मत किसी में नहीं थी मुक्तार ने अपनी देहश्वत कायम करने के लिए पुर्वांचल को रख्तांचल में बदल दिया था एक कहावत एक छोटी सी बहुत पॉपुलर है बोया पिड़ बबूल का तो आम कहां से पाऊं तो जिसने जैसा किया उसको ऐसा मिला जब उसकी भी हत्या होई होगी तो आज जो उनके घरवालों पे बीत रही है उस दिन उस बेचारे के भी घरवालों पे ऐसा ही बीत रहा होगा तो आज वो घर वालों के दिल पे बहुत दिनों के बाद जो ठंडक पहुची होगी इस से वो रहात उनको आज बहुत मिली होगी तो जिस तरह से हर आतंग का खात्मा अतिक का खात्मा हुआ इन मुक्तारंसारी का खात्मा हुआ और जिस तरह से भगवान नयाय करते जा रहे ह हम चाह रहे हैं कि सारे जो अप्रादियों का खात्मा हो वंदे मात्रम का नारा लगाना ही छात्र नेता अजीतराय की जिंदगी पर भारी पड़ गया सही मायनों में आज अजीतराय के परिवार को इंसाफ मिला है माफिय मकतार अंसारी के जुल्म की कहानी बहुत लंबी है उसकी दबंगई के आगे सेक्डो परिवारों के जिंदगी अस्त व्यस्त हो गई हरीश चंद विश्वकर्मा भी उनी में से एक है हर्ण परिवाद के जिसां है अर्ण विश्वकर्मा हुआ हम परिये बग्स lightly हम ची के जिंदinden माउ में रहने वाले ये हरिश चंदर विश्वकर्मा है और ये मुखतार और उनकी गैंग के निशाने पाराय दे साल 2003 में ये रेलवे से रेटायर हुए और इनके साथ ही मुखतार के गुर्गों ने नाइंसाफी की थी लेकिन हरिष चंद्र हार नहीं माने और केस लड़ते रहे। हरिष चंद्र विश्वकर्मा ने बाहु बली मुक्तार अंसारी के खिलाफ साल 2003 में जमीन हड़पने का मामला दायर क्या था। इतना ही नहीं उनकी 2000 एट भी चुरा लिये गए थे। क्योंकि मुक्तार कोई कार्क्रम में आना था और रास्ते के लिए इन हीटों का इस्तमाल क्या ग्या क्योंकि इस आवेस में हम हीटा रखे थे घर बनाने के लिए एक टाली अभी किराये थे उस हीटा को भी ले करके परंजे मेलों लगा उच जमाने में मुकतार अंसारी के नाम से लोग खौफ खाते थी लेकिन हरिश्यंद्र ने बहु बलिया और उनके गुर्गों के सामने हार नहीं मानी अपना लड़ाई शुरू कर दिये हम लिखा पड़ी शुरू कर दिये हैं डियम के हैं एस पी के हैं और मतलब कि यह कौन सा संथ था उस समय जब रिटायर होके आये थे 2003 2003 मुक्तार अंसारी सापको डर नहीं लगा था जब आपने उनके खिलाफ मुहीं चेड़ी थे उनके गुरुगों के खिलाफ वो समय तो तूती बोलती थी तो कहने का मतलब यह है कि हमारे दिल में एक भाव आया कि जब मरना है तो कहने का मतलब है मुक्तार की क्राइम फाइल में ऐसे कई पन्ने दर्श है जिनमें गरीबों से नाइंसाफी की दास्ता है जिन्होंने मुक्तार के जुल्म का दंश छेला है मौसे निउज 18 के लिए अभिशेक राई की रिपोर्ट तो कुल मिलाकर एक कि बादें कैसी कई कहानिया सामने आ रही जो बता रहे है कि मुक्तार का किस कदर आतंग था मुक्तार अंसारी किसी के लिए रॉबिन हुट था तो किसी के लिए वो खौफ का दूसरा नाम था मौव में रहने वाला सुशील का परिवार भी कई सालों से डर में जी रहा था लेकिन मुखतार की मौथ से मौव की जंता ने रहत किसा माफिया मुखतार अंसारी जिस मिट्टी में पैदा हुआ था वो इसी मिट्टी में मिल गया लेकिन जेल जाने से पहले मुखतार की दहशत पूरवांचर में दूर दूर तक देखने को मिलती थी लोग उसके बारे में बात करने से भी आसहज हो जाते थे क्योंकि मुकतार अंसारी का खौफ ही ऐसा था मुकतार अंसारी से सीधे पंगे लेने का दुर्साहस कोई नहीं कर पाता था लेकिन मौ के गिन्यूपुर गाओं के सुशील कुमार सिंग मुकतार की सल्तनत के आगे नहीं चुके साल 2014 में मुक्तार अंसारी ने बड़ी साजिश रची थी इसमें आजमकड के तर्वा थाना छेत्र में एक मजदूर की हत्या कर दी गई थी और मुक्तार अंसारी ने विरोधियों को फसाने के लिए इस साजिश को अंजाम दिया था लेकिन वो खुद ही इसमें फस गया शुशील कुमार सिंग ने मुक्तार के खिलाव गवाही दी देखिए उनका धमकाने का तरीका अलग अलग रहा है कभी मुचों पे ताव देना, कभी दात को रगड़ना, कभी घुरून के देखना कभी बाउसाब का घर कहां है, कहां के रहने वाले हैं इस तरीके का एक्टिविटी उनकी रहती थी और अपने लोगों से ख़बर दिलाना कि घर पे मा के आँ भेजना, पिता जी क्या भेजना, भाईयों के आँ खबर दिलाना कि इस मामले में नहों आपके बिरादरी के हैना, आपके गाउं के हैना, आपके परदेश के हैं वो मजदूर है, मजदूरों के पच्छ में आप गवाई क्यूं दे रहा है, उससे आपको क्या मतलब है कभी किसी के माध्यम से मेरी पत्नी तक खबर खबर भेजवाना इतना ही नहीं मुकतार अंसारी ने जश के सामने ही शुशील को धमकाया था शुशील कुमार बकालत करते थे लेकिन उनको बकालत छोड़नी पड़ी साल 2005 में मौ दंगो की आग में जुलत गया इसमें 17 लोगों की जान गई थी और इन दंगो का सूत्रधार भी मुकतार अंसारी ही था मुकतार खुली जिपसी में हतियार लहराते हुए अपने गुर्गों के साथ खुले आम घूम रहा था जो इस बात की गवाही देता है कि उस वक्त मुकतार अंसारी का कैसा रसूक रहता होगा किसी दोर में मौ में मुक्तार अंसारी का वर्चस्व दबदबा रहता था लेकिन अब मुक्तार की मौत के बाद से वो दबदबा भी दरखता दिख रहा है सही मायनों में मौ की जनता ने अब राहत की सास्टी है मौ के लोगों ने भी उस दोर के भायानक पंजर देखे हैं तार अंसारी ने सैग्डो परिवार पर करारी चोट की है किसी की जमीन कब जाई तो किसी की हत्या में सीधा उसका नाम आया अपने गुनाहों की सजा वो सलाखों के पीछे काट रहा था लेकिन अब वो खुद मिट्टी में मिल चुका है मौसे न्यूज एटीन के लिए अब शेक राय की रिपोर्ट